hello Everyone, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ organic harvest की इस Kumkumadi face cream का रिव्यू। ये एक डे क्रीम है, आप इसे नाइट पे भी यूज़ कर सकते हैं, कुछ ऐसा नहीं है। एंड अगर मैं बात करूँ organic harvest के जितने भी प्रोडक्ट होते हैं वो हंड्रेड परसेंट organic होते हैं, नेचुरल इंग्रेडिएंट के साथ बनाए जाते हैं, कोई भी हार्मफुल केमिकल्स नहीं डाले जाते। साथ ही साथ टॉक्सिक ट्वेंटी फ्री होते हैं, डर्मेटोलॉजिकल टेस्टेड अप्रूव होते हैं, वीगन होते हैं, क्रुएल्टी फ्री रहते हैं। तो ये चीज़ तो बेस्ट है। एंड मैंने ये छोटी सी जो क्रीम है ये ट्रायल पॉइंट्स में खरीदी है स्मीटन से ओनली वन, लेकिन अगर आप इसका बड़े वाला पैक खरीदना चाहते हैं तो कुछ इस तरह की पैकिंग में आपको मिल जाएगा टब कंटेनर के साथ। और अगर प्राइस की बात करूँ तो प्राइस इसका आपको हंड्रेड ग्राम की क्रीम का जो है पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ के बीच में पड़ेगा। मुझे ऐसा लगता है थोड़ा सा आउट ऑफ बजट हो जाता है, लेकिन मिड रेंज अगर हम देखे जाए और ब्रांड्स के कंपैरिजन तो एक मिड रेंज में आता है, बिल्कुल लो बजट में भी नहीं है और बिल्कुल हाई बजट में भी नहीं है, तो मिड रेंज में आता है। और अगर बात की जाए इसकी क्वालिटी की तो पहले मैं आपको बता दूं इसके जो इंग्रेडिएंट है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे थे, तभी मैंने इसे परचेज़ किया था। लाइक इसका जो saffron इंग्रेडिएंट है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। सेकेंड जो इसके अंदर इंग्रेडिएंट है वो कॉम्बिनेशन ऑफ फोर ऑयल्स हैं, like manjistha oil, turmeric oil and इसके साथ साथ इसके अंदर डाला गया है बनियन ऑयल और इसके अंदर डाला गया एरेगन ऑयल। जो चारों इंग्रेडिएंट है ना इतने सुपर है, ये हमारी स्किन को सुपर हाइड्रेट करते हैं, मॉइस्चराइज करते हैं, ब्लैमिशेस फ्री करते हैं हमारी स्किन को, हमारी स्किन को यूथफुल ग्लो देते हैं और साथ ही साथ हमारी स्किन पर जो रिंकल्स, फाइन लाइंस होती हैं उससे फाइट करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो इसीलिए मुझे ये इंग्रेडिएंट काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे थे। लेकिन अगर मैं बात करूँ कि इसे कौन-कौन यूज़ कर सकता है तो सिर्फ और सिर्फ ड्राई एंड कॉम्बिनेशन स्किन वालों के लिए मैं इसे रिकमेंड करूँगी। बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन वालों के लिए रिकमेंड नहीं करती हूँ क्योंकि ये कहीं ना कहीं उनकी स्किन को थोड़ा ऑयली कर सकता है बिकॉज इसके अंदर ऑयल एक्सट्रैक्ट बहुत ज़्यादा डाले गए हैं। लेकिन अगर फ्रेगनेंस की बात करें तो इसकी फ्रेगनेंस बिल्कुल लाइक गुलाब एंड सेफरन की आती है, बहुत ही अच्छी लगती है। और सेकंड इसका जो टेक्सचर है वो काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, इसलिए कम क्वांटिटी में ही ये हमारे फेस के अंदर अच्छे से लग जाता है और काफ़ी जल्दी से ऑब्जर्व हो जाता है। एंड उसके बाद आपकी स्किन पर एक आपको लगता है कि ऐसा आपने अपनी स्किन पर face cream लगाई हो और आपको एक अच्छा सा ग्लो प्रोवाइड करता है और काफ़ी लॉन्ग टाइम तक ये आपकी स्किन को नरिश एंड मॉइस्चराइज करके रखता है, हाइड्रेट करता है। अगर आपकी स्किन ड्राई रहती है तो ये आपके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है। एंड अगर बात की जाए इसको फेस पे आप दिन में दो बार लगा सकते हो। अगर आप अपना फेस वॉश करते हो दो बार तो दो बार इजीली लगा सकते हो। आपको थोड़ा सा अमाउंट लेना है, फेस पे लगाना है, हल्के हाथों से आपको मसाज करनी है, माइल्ड सी मसाज करनी है, बहुत ज़्यादा हैवी मसाज नहीं करनी है। आपकी स्किन के अंदर ये बहुत ही एंड आपकी स्किन के अंदर ये बहुत ही जल्दी से ऑब्जर्व हो जाएगा एंड लीव इट. उसके बाद आप चाहे कोई फेस मेकअप भी कर सकते हो, आप इसे अपने फेस मेकअप में भी यूज़ कर सकते हो, एज यू विश, जैसे आप ट्राई करना चाहो वैसे आप कर सकते हो। तो ये किसी भी तरह से आपको हार्म नहीं करेगा। लेकिन फिर भी अगर किसी की स्किन बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव है या कोई और इश्यूज़ हैं स्किन पर तो थोड़ा अवॉइड करें। अगर किसी की स्किन पर एक्ने है तो भी आप अवॉइड कीजिएगा, बट अगर आपकी स्किन नॉर्मल कॉम्बिनेशन है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये था मेरा होनेस्ट रिव्यू। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना है। And thank you for watching. Bye bye, take care.